अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो ये मोटे गुब्बारे का मुंह देखो, चाइनीज़ के मुंह की, आप लोगों को यकीन होगा इसका मुंह सूजा हुआ है। और ख़ास करके एक साइड ना, एक साइड जो जिसके ऊपर मैंने मार्क की हूँ ना, वो साइड आप लोग गौर से देखो, साफ नज़र आ रहा है कि वो साइड है ना इसकी सूजी हुई है। और ऊपर से आप लोग सोच सकते हो कि ये बंदी रात के टाइम पे सो के उठी है, मतलब ये बंदी पूरा दिन सोई रही है, रात के टाइम पे सो के उठी है। आप लोगों ने इसका वीडियो देखा होगा, इसने वीडियो शुरू की ना तभी पीछे खिड़की में से रात दिख रही है, और बच्चों को लेके नीचे उतरी तभी भी रात दिख रही है। मतलब ये बंदी कहाँ पे मुंह काला करने जाती है भाई। कल ज्वेलरी वगैरह वो सब खरीद खरीद के लेकर आई थी और फिर ऐसे गायब हुई कि डायरेक्ट रात को मिली। <laughs> मुझे बड़ी अजीब लग रही है ये बात। अच्छा ये भैंसा हमेशा बोलती है ना कि मैं सो के उठती हूँ ना तो मेरी आंखें है ना छोटी छोटी सी हो जाती है। तो चाइनीज़ के मुंह की तेरी आंख ऐसे ही छोटी छोटी है, और जब तू सो के उठती है ना तो जो तू पांडा है ना वो सूज जाता है तेरा ना, तो तेरी आंखें और छोटी लगने लगती है। इतनी भयानक लगने लगी है मेरे को तो आजकल। बेबो आंटी छोटी दिख रही है यार इनसे, इससे बेबो आंटी पतली दिख रही है मुझे, इसकी माँ मुझे इससे छोटी दिख रही है। और इसको देखो पांडे को फैलते जा रही फैलते जा रही है, ऐसा लग रहा है जैसे हवा भर रही है इसके अंदर। और जाहिर सी बात है भाई, बैठे बैठे फुकट का हराम का खाने के लिए मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ झूठ ही तो बोलना है बस, उसके अलावा कौन सी मेहनत करनी है, सिर्फ झूठ बोलना है। और झूठ बोलने पे इतने पैसे मिलेंगे तो जाहिर सी बात है इंसान जो बेगैरत इंसान होगा वो इसकी तरह फूलेगा तो सही ना। इनको क्या है बताओ, यहाँ तक कि ये घर का भी काम नहीं करती है। इसका हिसाब ये है कि मेरे को हिलाओ मत डुलाओ, मेरे को बैठ के खिलाओ, इस तरह की ये बेगैरत औरत है। इसको बैठे बैठे खाने को चाहिए। और ये आज की नहीं बैठ के खा रही है, ये पहले से ही बैठ के खा रही है, क्योंकि ये पैदाइशी जलील औरत है, पैदाइशी बिगड़ी हुई है, ये पैदाइशी ही अय्याश औरत है ना। तो पहले भी इसके घर में पूरा पूरा दिन के लिए नौकरानी रहती थी, फिर इसने नैना को भी रखी थी, फिर वो जो शाहरुख की भाभी है उसको रखी थी, दूसरी वाली भाभी, ऐसे करके इसके घर में फुल टाइम हमेशा से नौकरानी रही है। लेकिन ये बेगैरत औरत है कि घर के काम को हाथ नहीं लगाती तो नहीं लगाती। इसके सपोर्टर बोलते हैं आज उसके पास में इतना पैसा है तो क्या हुआ बैठ के खा रही है। तो भाई साहब उसके पास में आज का पैसा नहीं है और वो आज बैठ के नहीं खा रही है, वो हमेशा से ही बैठ के खाती है, क्योंकि वो एक काम चोर औरत है, अय्याश औरत है, वो टैक्सी है, वो टैक्सी बस वो वाला काम करती है। और वो भी उसको बड़ा मजा आता है करने में, उसको बीमारी है हवस की, इसके लिए वो वो वाला काम करती है। और ऐसा नहीं है साजिद के पास में आने के बाद में कर रही है, ना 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 ना, पहले से ही ऐसी है, कुंवारेपन से। क्यों? क्योंकि इसको एक तो हवस की बीमारी, दूसरा पैसे की लालच, तो इस तरह की ये औरत है। तो कोई भी ये ना बोले कि अब उसने चैनल ग्रो की है तो अब वो कमा रही है, तो अब वो बैठ के खा रही है, तो ये सारी बातें फिजूल है।
सब रेडी हो रहे हैं, आज उनके घर चलेंगे, उनका घर देखेंगे, उनको मुबारक देंगे।
तो ये चली अब उसके घर की मुबारकबाद देने के लिए। उनको घर लेके काफ़ी टाइम हो गया है। इसने सिर्फ इतना अनाउंस की कि मैंने घर ले चुकी हूँ, है ना, इतना अनाउंस की तो उसकी माँ ने मिठाई लेके आ गई थी, लेकिन उनका घर लिए हुए काफ़ी टाइम हो गया है। अब इसको याद आया है कि मैं घर की मुबारकबाद देने जा रही हूँ। तो तुम घर की मुबारकबाद देने नहीं जा रही हो पिटारा, तुम जा रही हो किस काम से वो मैं आगे बताती हूँ। कितना उल्लू बनाओगी पिटारा, शर्म नाम की चीज़ है तुम्हारे अंदर। कितना झूठ बोलती है, तुम्हारा मुंह नहीं दुखता, छाले नहीं आते मुंह में झूठ बोलने से, बेगैरत औरत। और सो के उठी नहीं कि नाचने को बाहर निकलने को चले गई। क्यों? क्योंकि घर में तो कुछ काम होता नहीं है मोटी को। अब ये देखो अम्मी की पिक्चर देखो, कितना तैयार हुई है अम्मी। बताओ आप, आपको लग रहा है कि लोग घर की मुबारकबाद देने के लिए जा रहे हैं? लग रहा है आप लोगों को कि ये घर की मुबारकबाद है? नहीं ना। हाँ, तैयबा का भी आगे इसने सीन बताई थी, उसके अंदर तैयबा खूब तैयार हो रही थी, खूब मेकअप कर रही थी। तो इसने बोली ज़्यादा मत करो, बहुत हो रहा है, मतलब मेकअप कर रही थी और अच्छा खासा मेकअप की थी। आप लोगों को लगता है ये घर की मुबारकबाद देने के लिए जा रही थी। और अम्मा, अम्मा आपको थोड़ा सी उम्र का लिहाज करना चाहिए। चलो उम्र का तो चलता है यार, कोई भी उम्र में कुछ भी कर सकते हैं, कम से कम उम्र करके आए हो, हज कर रहे हुए हो, और दूसरा हस्बैंड को छोड़ के इधर बैठे हुए हो और इतना खुश अपने आप को दिखा रहे हो, थोड़ी सी शर्म कर लो, अपनी उम्र का सच में लिहाज करना चाहिए कि वहाँ पे हस्बैंड परेशान है, यहाँ तुम लिपस्टिक लगा के तैयार हो के बेटी जैसा नचा रही है, नाच रहे हो, शर्म उर्म है? अच्छा ये बात भी अभी पता चली है, आ, मतलब अभी नहीं पता चली है, थोड़े दिन पहले पता चली थी, तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर मतलब हुआ होगा। पता ये चला है कि आंटी अंकल से डिवोर्स मांग रही है, <clears throat> डिवोर्स लेना चाहती है ये। मतलब कि क्या हो रहा है ये, आखिर में वही हो रहा है ना जो मैंने बताई थी, याद है ना आप लोगों को, मैंने बोली थी कि पिटारा का प्लान ये है कि वो अपनी अम्मी का डिवोर्स करवाना चाहती है, और अम्मी को देखो इसकी बातों में आके डिवोर्स ले भी रही है, और वहाँ पे डिवोर्स की बातें हो रही है। यहाँ पे अम्मी मेकअप शेकअप करके लाली वाली लगा के मस्त खी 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 कर रही है। बताओ मतलब कितनी अफसोस की बात है ना इनके लिए, डिवोर्स, शादी और ये मुंह काला कर लेना, किसी के भी बच्चे पैदा करना, किसी के भी साथ भाग जाना, किसी को भी शादी करके लेके आना, फिर उसको घर में नहीं रख के दूर रखे रहना और बोलना ये मेरी वाइफ है, ये सारी चीज़ें इनके घर में कितनी आम है ना। कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब फ़र्क ही नहीं है इनके घर में ना इन सब चीज़ों को लेके कि इनकी बेइज्जती हो रही है करके, बिल्कुल भी नहीं भाई, बहुत घटिया लोग हैं।
तैयार हो? चलें। और बाकी
तो ये इतना क्यों शर्मा रही है? पिटारा ने बोली बस तैयार हो, तो इतना क्यों शर्मा रही है भाई? और ये फारूक की लड़की है, फारूक की बेटी है फातिमा, जो इतना शर्म आ रही है उसको, खाली इतना पूछा कि तुम तैयार हो तो उसको इतनी शर्म आ गई। तो समझ रहे हो आप लोग, समझ रहे हो ना, दाल में कुछ काला है या दाल पूरी काली है। वैसे जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ, पिटारा एक तीर से बहुत सारे निशान मारती है, तो बहुत बड़ी गेमर है भाई। आगे आप लोग सुनना कितनी बड़ी गेमर है ये।
उसको, हाँ उसको ये लग रहा है डॉक्टर के पास जा रहे हैं। डॉक्टर
बताओ, इसको पता है कि बिल्ली को लग रहा है कि डॉक्टर के पास जा रहे हैं, तू जानवर है या बिल्ली इंसान है? मतलब कुछ भी तू बकवास करेंगी और ऑडियंस भी तुमको सुनते रहती है। ऑडियंस को लगता है हाँ लग रहा होगा बिल्ली को, पिटारा को सब समझ में आता है क्योंकि पिटारा जानवर है ना, तो उसको पता है कि पेड़ क्या बोल रहे हैं, पंछी क्या गा रहे हैं, बिल्ली क्या सोच रही है। अरे पिटारा बस कर, कंटेंट तो देख तेरा, लख दी लानत है तेरे कंटेंट के ऊपर। कुत्ते जैसी हो गई है तेरी हालत, सच्ची में कुत्ते जैसी। तेरा कंटेंट देख, ये देखो इसके व्यूज देखो, इसके कंटेंट के हिसाब से इसको व्यूज देखो क्या आ रहे हैं। देखा आप लोगों ने पिटारा का कंटेंट? ओ my God, कितना हॉट कंटेंट है पिटारा तुम्हारा। दो लाख भी व्यूज नहीं जा रहे, ची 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 ची, डेढ़ लाख व्यूज पिटारा, तुमको डेढ़ लाख व्यूज, कहाँ गया तुम्हारा घमंड? तुम एक सेलिब्रिटी हो ना, तुम कह रही थी सेलिब्रिटी हो, अवार्ड मिला था ना पिटारा को, बेस्ट ब्लॉगर का अवार्ड मिला था, बेस्ट ब्लॉगर के ये व्यूज, तोबा तोबा पिटारा, लख दी लानत है तेरे ऊपर, लख दी लानत। बिल्ली ये कह रही है, बिल्ली ये सोच रही है, तभी तो ऐसे व्यूज आ रहे हैं पनावती। जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ ना कि इसको जो भी व्यूज आ रहे थे, जितना भी इसने बटोरी है ना, सब कौसर के कदमों की वजह से आए थे, कौसर के नाम की वजह से। अभी कौसर का नाम इतना है नहीं तो इसको भी व्यूज नहीं आ रहे, इसकी औकात इसको अल्लाह दिखा रहा है। और कितने दिन तक के ये कौसर का भी नाम से अब तो पब्लिक पक गई है, सबको समझ आ गया है कौसर भी चार सौ बीस है। तो अब ये कौसर को लाए या किसी को भी लाए, व्यूज़ तो इसको आने के नहीं। बाकी इसके हिसाब से, इसकी मेहनत से इसको व्यूज़ नहीं आ रहे थे और वो इसकी औकात इसको दिख रही है। जिस तरह से इसको व्यूज़ आ रहे हैं, इसका चैनल ठप हो रहा है ना, इसको खुद को इसकी औकात समझ में आ रही है।
पहुँचे यहाँ से हमें मीठा लेना है, केक लेना है, जैसे हम उनके घर पे जा रहे हैं, उनके घर की मुबारकबाद भी देने और दावत पे भी। तो यहाँ
आप लोग ये बताओ कि आज से पहले ये कितनी बार वकार लोग के घर पे गई है, है ना। जब नवी नवी अलीज़बा आई थी तब भी ये बेशरम गई थी ना उसको welcome करने के लिए। तो आप लोगों को कहीं से भी थोड़ा सी भी याद है कि इसने कुछ मीठा लेके गई थी? नहीं ना, क्योंकि ये कभी किसी के घर कुछ नहीं लेके जाती, हमेशा सिर्फ खदड़ी है ना खा के आती है। भिखारन खा के आने को चाहिए इसको, ये कभी किसी को कुछ दे के नहीं आती है। और इस बार ये मीठा लेके जा रही है और मीठे में क्या केक, और उस पर क्या लिखा है ये, घर मुबारक। अच्छा पिटारा, एक ही केक ली थी तूने, हैं पिटारा। तो वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखना, जब तक के आप लोगों को सारा कुछ समझ आ जाएगा कि पिटारा कितनी चालू है। मतलब इस वीडियो में इसने कितना चालू चपाटे पने की है ना, वो आप लोगों को समझ आ जाएंगी।
शवर्मा वाली जब मैं मोहल्ले में इधर थी ना, जब मेरे पास थोड़े पैसे होते थे तो यहाँ से खाने आती थी।
अभी भी इसकी जलालत नहीं जा रही है। बोलो कितनी घटिया औरत है। अभी मैंने आप लोगों को सारी कहानी बताई ना कि इसके पास में शुरू से ही पैसे थे, शुरू से ही अय्याश औरत थी। और जबकि वो जो आता था एजाज़, वो तो अच्छे खासे पैसे इसके पीछे लुटाते रहता था। और ऐसा नहीं है कि एजाज़ इसकी ज़िंदगी में बाद में आया है, नहीं, इसकी एजाज़ ज़िंदगी में बहुत पहले से है। बहुत पहले से बोलोगे ना तो बहुत पहले से एजाज़ इसकी ज़िंदगी में है। और ये कह रही है कि जब हमारे पास थोड़े से पैसे होते थे तो हम यहाँ पे आके खाते थे। अल्लाह करे तेरे पास बस थोड़े से ही रह जाए, बाकी सब पैसे ना तेरे गारत हो जाए। अल्लाह करे सब पैसे तेरे गायब हो जाए। जहाँ से अल्लाह ने तुझे दिया है ना, दूसरे रास्ते से अल्लाह सारे पैसे तेरे निकाल दे। तू है ना सच में ऐसी रास्ते पे आ जाए कि तुझे ये तक के खाने को ना मिले। जिस तरह से तू बे ना शुक्राना बना करती है ना बेईमान औरत, उसी तरह से अल्लाह तुझे तेरी औकात दिखाए। अच्छा ये वाला क्लिप देखो ना, कैसे केक की थैली हाथ में से ले ली ना। ऐसे तो पूरे रास्ते अम्मा ने लेकर आई केक पकड़ के गाड़ी से यहाँ तक लग के, और जैसे ही सीढ़ी चढ़ने लगी तो केक की थैली ले ली। मुझे लगा अम्मा का हाथ पकड़ रही होगी, लेकिन नहीं, अम्मा का हाथ नहीं पकड़ रही थी, केक ले रही थी ताकि क्रेडिट अम्मा को ना मिल जाए, मैं अपने हाथ से दूँ ताकि वीडियो में दिखे कि देखो मैं कितनी महान हूँ, जलील औरत। कि पता है वकार लोग का घर छठे माले पे था, सिक्स फ्लोर। अम्मा के पैर नहीं दुखे हाँ? बिल्कुल नहीं, मजे से चढ़ गई छः माला। और कहाँ तो सलमा के पास में पहुँचते साथ में पैरों में लकवे मारे गए, डंडे मारे गए, पता नहीं क्या क्या हो गया। लेकिन यहाँ पे आने के बाद में अम्मा छः माला चढ़ रही है, कश्मीर घूम रही है, यहाँ वहाँ भटक रही है, गांव कभी कहाँ कभी कहाँ, कुछ नहीं हो रहा अम्मा को। अम्मा ने यहाँ पे आके एक इंजेक्शन पिटारा ने पता नहीं कौन सा दी होगी, तो अम्मा को बहुत जवानी आ गई भाई, अब अम्मा के पैरों में दर्द नहीं है। बाकी ये पिक्चर तो देख रहे हो ना आप लोग, मुझे समझ नहीं आता है कि ये क्यों इस तरह से अबाया पहनती है, इस तरह से दुपट्टा लेती है। ज़रूरी है कि मतलब दिखाए तू, शर्म आती है पिटारा तेरे को, हमेशा दिखाते रहती है। और ये दुपट्टा तेरी माँ भी ऐसे नहीं लेती है, तेरी माँ भी दुपट्टे को तो कम से कम एहतराम से लेती है, तूने देख नाक की तरह गले में डाल के रखी है, इससे बेहतर तो तू नंगी ही घूम। मैं तो बोलती हूँ तू है ना इस्लाम से निकल जा, इतनी मनहूस औरत है तू, जलील औरत।
मुबारक हो सबको। ये ली अलमारी ने। अच्छा
अच्छा, तो वकार इन लोगों ने घर लिया, तीन रूम है उसके अंदर, तीन बेडरूम है, किचन है, हॉल है और उसके अंदर अलमारी वगैरह सब कुछ बनाए। और घर कब लिए आप लोगों को याद ही होगा, इन लोगों ने बताए भी थे कि इसने घर लिए। यहाँ पे आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि Dilbar Babar ने भी घर ले लिए। और पिटारा ने क्या बोली थी कि यहाँ पे घर बहुत महंगे हैं, मैं घर अफोर्ड नहीं कर सकती। पिटारा ने जिस तरह से कहा कि आपको बहुत खुशी हो रही है ना घर की, मुझे भी बहुत खुशी है अपने घर जाने की। तो पिटारा ये बता कि तू इतने सारे व्यूज़ खा रही है, मिलियनों में तुझे व्यूज़ आए हैं, और तू ये कैसे बोल सकती है कि मेरे खुद का घर नहीं है। वकार तो एक साल हुआ है वीडियो बना रहा है, वकार लोगों ने घर ले लिया, लेकिन तेरा अभी तक खुद का घर नहीं है। ताज्जुब की बात है ना पिटारा, तू अभी पहला घर लिए, वो भी तीन गाड़ी, तीन घर, दो प्लॉट, छः बंगले, वो सब भी बता दे पिटारा। पिटारा तुझे ना अल्लाह ऐसी सज़ा देगा ना, ये सारी चीज़ें ना तेरी अल्लाह सच में छीन ले, अल्लाह करे ना सच में सारा कुछ छीन जाए तेरे से। जिस तरह के तू झूठ बोलती है ना, तेरे मुंह में छाले पड़े। अच्छा आप लोग खुद सोचो कि वकार जैसे बंदे लोग घर ले सकते हैं, Dilbar Babar ले सकते हैं, तो क्या पिटारा का खुद का घर नहीं होगा अभी से पहले? इसने जो अभी अनाउंस की है उससे पहले इसका घर नहीं होगा? बहावलपुर का घर भी अगर छोड़ दोगे ना कि चलो वो एक घर है, वो भी छोड़ दोगे तो भी इसके बहुत सारे घर है। जिस तरह से इसकी कमाई हो रही है, फिर एजाज़ को लूटना, असगर को लूटना, और पता नहीं कितने मर्द इसकी ज़िंदगी में आते हैं, उन सब का अगर पकड़ के आप लोग देखोगे ना तो मुझे तो लगता है कि आधा कराची इसने खरीद चुकी होगी। और अभी बोल रही है कि अभी तक के मेरे खुद का घर नहीं है, अब जाके मैंने घर ली हूँ। बहुत बेशरम है पिटारा तू।
अच्छी आती होगी।
बहुत ज्यादा। ये वकार का कमरा है।
अच्छा, बहुत
अच्छा ये वकार का कमरा है। और इसके जो ये जो वकार की अम्मी है ना, इनके रूम इन्होंने दिखाए ना, उसके अंदर फर्नीचर वगैरह वगैरह कुछ भी नहीं था। जो अलिज़बा है उसके कमरा अच्छे से था, मतलब फर्नीचर वगैरह, बेड, ये वो कबट वगैरह सब था। और वकार के कमरे में सब कुछ है। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि वकार की और फ़ातिमा की शादी की जो बातें चल रही है, वो हिसाब से वकार का घर है ना, अलग से रूम बना के उसके अंदर ये सारी कुछ तैयारियां की गई है। और इसीलिए ये जानबूझ के बता रही है कि अच्छा ये वकार का कमरा है, अच्छा।
क्या ड्रामे करते हैं लोग। बाकी मुझे एक चीज़ देख के बड़ी अफसोस लगा, अफसोस नहीं लगा बल्कि पिटारा है ही हौड़ी और घटिया औरत ना। इसके घर पे अगर कोई आएगा ना तो बच्चे लोग चाय बना के दे देंगे और जो भी खाना बनाती है थोड़ा बहुत वो दे देती है। कभी भी आप लोगों ने नहीं देखा होगा कि बाहर का उसने खूब सारा मंगाई और मेहमानों को खिलाई, लेकिन इनके घर पे ये जब भी आई है ना तो घर का खाना नहीं खाती इनके, हमेशा बर्गर पिज़्ज़ा ये वो कोल्ड ड्रिंक वगैरह सब कुछ बाहर से आता है और फिर ये खाती है, ठूसती है और निकलती है। तो आप लोगों को मैं एक चीज़ याद दिला दूँ, आयशा ने कुछ दिन पहले जो वीडियो डाली थी उसके अंदर वो कह रही थी ना कि अम्मी हमारे घर का नहीं खाना चाहती है, नहीं खाती है, तो मैं अम्मी को ये भी बोली हूँ कि आप चलो मैं आपको बाहर खिलाती हूँ, तो अम्मी नहीं आई। तो ये दिमाग में ना इनके है कि हम लोग बहुत बड़े सेलिब्रिटी है, हम किसी के घर का नहीं खाते, इसके लिए लोग वकार लोग के भी घर का नहीं खाते हैं। जो पिटारा है ना वो वकार लोग के भी घर का नहीं खाती है, जब भी वो आती है ना तो ये लोग बाहर से ला के खिलाते हैं इसको। इतनी बड़ी ये डायन औरत है।
पाँच मिनट।
आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज़ है। आ जाएं, सब आ जाएं, अबू आ जाएं।
अच्छा, सरप्राइज के नाम पे ड्रामा देखो कितना अच्छा कर रहे हैं ना। पिटारा के मुंह से देखो लग रहा है कि कोई सरप्राइज है। जिस तरह से अभी हमें अगर कोई बोलेगा कि सरप्राइज है, कम से कम इंसान दो सवाल तो करेगा, क्या सरप्राइज है क्या नहीं है बताओ पहले, है ना। ये फौरन उठ के भागी, साफ नजर आ रहा है पूरा प्री प्लान्ड है।
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया।
ये आपके सितारा के आसमान के लिए।
तो आप लोगों को लगता नहीं है कि पिटारा ने जो घर मुबारक केक ली उसके साथ साथ में ये केक भी ले ली। जाहिर सी बात है कि मुहर्रम इसने बिल्कुल भी नहीं शेयर की, बिल्कुल भी इसने मुहर्रम नहीं मनाई और इसके ऊपर वीडियो बन गई है इसके ऊपर कि इसने मुहर्रम नहीं मनाई। अब ये अगर आ, ये सेलिब्रेट करती तो जाहिर सी बात है कि इसको जूते तो पड़ने थे, इसके लिए इसने ये सारा ड्रामा की। देखो आप लोग पहले से ही मेकअप वगैरह सब कर वर के लोग यहाँ पे आए थे, कहीं से भी लग रहा था कि दावत खाने के लिए आए हैं? बिल्कुल भी नहीं। ये अपने वन के सेलिब्रेट करने, एक लाख सेलिब्रेट करने के लिए ये यहाँ पे आई थी और केक भी अपने साथ लेकर आई थी। ये था इसका ड्रामा। बहुत बड़ी झूठी और मक्कार औरत है ये कि मैं उनको घर की मुबारकबाद देने गई थी। ये घर की मुबारकबाद देने नहीं गई थी, ये अपने ना एक लाख जो सब्सक्राइबर हुए वो सेलिब्रेट करने के लिए इधर आई थी। इसीलिए तो अम्मा ने इतनी अच्छे से लिपस्टिक लगाई थी।
इससे पहले ऐसा कभी मुझे सरप्राइज़ नहीं मिला, मैं वैसे सरप्राइज़ देती रहती हूँ बता।
क्या फ्रॉड औरत है भाई, क्या फ्रॉड है। ये कह रही है कि मैं सरप्राइज देते रहती हूँ, मुझे कभी सरप्राइज नहीं मिला। वाह भाई वाह मोटी, तू कब सरप्राइज देती है। कितनी झूठी औरत है भाई, शर्म इसको बिल्कुल नहीं है ना। अच्छा, दूसरा ये रीज़न भी था इनका सबका तैयार हो के यहाँ पे आने का कि ये जो वकार का और फातिमा का रिश्ता पक्का हुआ है ना, तो इन लोग शायद से फातिमा को ये घर दिखाने के लिए लेकर आए थे, इसीलिए एक एक रूम अच्छे से दिखा रहे थे। और उसको तो खैर घर दिखाने लाए थे और खुद लोग भी घर देखने के लिए आए थे। ये अम्मा है ना, ये दादी सास बन के आई थी वकार की घर देखने के लिए। और ये जो नाश्ता पानी हुआ है इसके अंदर कुछ ना कुछ बातें तय हुई है। अब मुझे लगता है थोड़े दिन में नजमा और फारूक आएंगे और कोई ना कोई फंक्शन या कोई ना कोई चीज़ अनाउंस ज़रूर होएंगी। कितनी घटिया औरत है ना, मुहर्रम नहीं मनाई, हंड्रेड के का सेलिब्रेशन ज़रूर की। देख लिया आप लोगों ने कितनी घटिया औरत है ये। ऐसी औरत को मुस्लिम लोग जो सपोर्ट कर रहे हैं ना, शर्म आनी चाहिए उन लोगों को भी। क्या देख के इसको सपोर्ट कर रहे हैं, क्या है इसके अंदर अच्छाई? गंदगी के अलावा तो इसकी कोई अच्छाई कभी भी expose नहीं हुई, कभी भी बाहर नहीं आई। और ऐसी घटिया औरत को सपोर्ट, लानत है उन लोगों के ऊपर भी। चले इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।